सो लास्ट वीडियो भाई मैंने एक चीज हाईलाइट करी थी, नेक्स्ट एरा रियल मैड्रिड की जो अटैकिंग लाइन होगी ना, उसको मुझे फिलहाल अभी लीड करते हुए मुझे नहीं दिख रहा है। मुझे विनीशियस जूनियर एंड रॉड्रिगो अभी नहीं दिख रहा, मे बी इन फ्यूचर। भाई ये रियल मैड्रिड का स्टैंडर्ड है। Vinicius Junior one of the best player in the world, वो तक मुझे नहीं लग रहा कि रियल मैड्रिड का नेक्स्ट एरा की जो अटैकिंग लाइन होगी उसको लीड कर सकता है अकेले अपने दम पर, वो चीज मुझे नहीं दिख रही है। मैं जस्ट एक मैंने चीजें हाईलाइट करी थी, कमेंट सेक्शन भर गया, कमेंट सेक्शन में लिखा आया था भाई SELL Vinicius SELL Rodrygo, किसके लिए? सिंपल क्वेश्चन, किसके लिए? एम्बाप्पे के लिए क्या? जो वो उसको लेफ्ट विंग पोजीशन दो, बेटर ऑप्शन। भाई ऐसे दस एम्बाप्पे साइड पे फॉर विनीशियस जूनियर। ये जो जगह है, ये जो लेफ्ट विंग पोजीशन है, ये विनीशियस को दी नहीं गई है, ये उसने ली है। इतने टैकल्स खा के, इतना कुछ उखाड़ के, चैंपियंस लीग उखाड़ के, विद जब कोई कोई कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था, एक रियल मैड्रिड फैन भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था विनीशियस जूनियर से, उसको फिनिशियस बोलते थे। ये नंबर सेवन शर्ट उसको दी नहीं गई है, उसने ली है। इतनी गालियां, इतने अब्यूजिव लैंग्वेज, इतनी रेसिज्म, उसने अर्न की है चीजें। हाँ, ये सब चीजें उसने अर्न की है। One of the best player in the world. भाई देखो, ये मेनली वीडियो मेरी रहने वाली है on Vinicius Junior and Rodrygo. Review आप बहुत जगह आपको देखने को मिल रहा है, बहुत जगह आ रहा होगा रिव्यू भाई real Madrid versus Braga. But ये चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज जो चीज हुई वर्सेस ब्रागा, जो चीज मैं हाईलाइट करना चाहता हूं, क्योंकि 10-11 मिनट में मैं आपको पूरा मैच रिव्यू करके नहीं दे सकता। मुझे जो मेन चीज है मुझे वो हाईलाइट करनी है, वो आपके सामने रखनी है। देखो भाई, ये चीज समझने की जरूरत है। Bellingham, Camavinga, Valverde, Tchouameni, Valverde पे एक अलग वीडियो बनाऊंगा भाई, ये हार्ट ऑफ our midfield, इस पे बनाऊंगा, बहुत जल्दी बनाने वाला हूं। ये चार, ये कितने भी Bellingham खासकर कितने भी गोल्स निकाल कर दे, कुछ भी, कितना भी क्रूज, मॉड्रिच कितनी भी नेक्स्ट नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंसेस दें, ऑब्वियसली बेटर होगा for Real Madrid. But but Rodrygo कितना भी कितना भी अच्छा खेले, बट अपना सीजन डिपेंड करता है रॉड्रिगो एंड विनीशियस जूनियर पर, ये लोग कैसा खेल रहे हैं। हमें अगर कुछ उखाड़ने का सोचना भी है, सबसे पहले ये सोचना है विनीशियस एंड रॉड्रिगो कैसे, क्यों कार्लो ancelotti क्यों बार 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 रॉड्रिगो के पीछे पड़ा हुआ, जब उसको दिख रहा है उसका लेवल, उसका कॉन्फिडेंस सब कुछ गिर रखा है। अपना पूरा सीजन डिपेंड करता है रॉड्रिगो एंड विनीशियस जूनियर कैसा खेल रहे हैं। कल के मैच में ये लोग खेले versus Braga versus in champions league, बड़े मैच में कल ये खेले, और जब ये लोग खेले गेम किल हो गई। Bellingham ने अभी तक रियल मैड्रिड को कैरी किया, बट हम जीत ऐसे रहते हैं। एल क्लासिको में भी क्या होता है, एकदम सडनली उसने गेम चेंज किया, टू वन, गेम पूरे एंड तक जा रही थी। Bellingham ने मैच जितवा दिया, Bellingham ने विनर मार दिया, Bellingham ने ये कर दिया, बट गेम एंड तक जा रही थी। बट जब Vinicius and Rodrygo, जब ये लोग खेलेंगे ना, जैसे कल के मैच में ये लोग खेले, जब ये लोग खेलेंगे मैच एंड तक नहीं जाएगा, मैच पहले ही किल हो जाएगा, मैच ये लोग मैच पहले ही किल कर देंगे, मैच खत्म बहुत पहले ही मैच किल हो जाएगा। विनीशियस एंड रॉड्रिगो इतने इंपॉर्टेंट है और इस सीजन इतना डिपेंड करता है इन दोनों प्लेयर्स पर। सेल SELL Vinicius जूनियर भाई, इस पे तो चलो आराम से अच्छे से बात, SELL Vinicius कैसे बोल सकते हो भाई, मतलब बात करते हैं, बात करते हैं, बट पहले पहले कल के मैच में सेकंड हाफ खासकर जब विनीशियस जूनियर फुल्ली फोकस्ड होता है, ये चीज समझो। One of the best player ऐसे नहीं बोल रहे हैं, एम्बाप्पे और हालैंड के साथ एक और नाम अगर किसी का आता है जनरेशन में, विनीशियस का नाम ऐसे नहीं आता है। कल के मैच में सेकंड हाफ में जब विनीशियस जूनियर फुल्ली फोकस्ड है, मेंटली जब वो गेम में है, सामने कोई सा भी ओपोनेंट हो, भाई ये ब्रागा के साथ मत सोचना, सामने उसने ये कर ये हरकतें कर रखी हैं, वर्सेस सिटी भी कर रखी है, सबके साथ कर रखा है। विनीशियस जूनियर किसी भी टीम, किसी भी डिफेंस, कोई सा भी कोच हो, पेप हो, कोई भी हो, कभी भी मैच अपने दम पर पलट सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात अगर एक चीज मुझे मेंशन करनी है विनीशियस के बारे में, वो एक डिफरेंस क्रिएट कर सकता है दोनों अकेले अपने दम, अकेले अपने दम पर। आप इसको बोल रहे हो सेल विनीशियस जूनियर कैलिबर का वो प्लेयर है। फर्स्ट हाफ में क्या हुआ, पुअर पुअर डिसीजन मेकिंग थी। At the end of the first half ये भी कल एक सीन हुआ, विनीशियस को विसल्स पड़ी काफी from our fans, some of the fans, and Carlo की ये स्टेटमेंट थी फर्स्ट हाफ एंड होने के बाद, I had some doubts about him in the first half, he could be more accurate. First half में उसकी डिसीजन मेकिंग इतनी नहीं थी, नहीं इतना वो शार्प नहीं दिख रहा था। Again he could be more accurate, but the second half was extraordinary. Match जब एंड हुआ, मैच खत्म हुआ, 90 मिनट हो गए, 3-0 से बुरी तरह गेम किल करके साइड कर दी Vinicius and Rodrygo ने। हाँ, तो Bellingham ने सबसे पहला काम क्या किया, सबसे पहले वो पिच पे गया, उसने विनीशियस को ढूंढा और उसने क्या बोला, क्या बोला after the game, telling telling Vinicius Junior to keep playing with a smile. पहला काम, पहला पकड़ के उसने विनीशियस को ये बोला, भाई तू हंसकर खेल, तू पूरा पूरा मैच पलट सकता है अपने दम पर, पूरा बिग डिफरेंस क्रिएट कर सकता है दोनों साइड्स में अपने दम पर। अब आ जाते हैं भाई सेल विनीशियस पर। सेल विनीशियस मतलब मेरे को इतने हैरान हो रहा हूं भाई अपने फ्यूचर को सेल विनीशियस, भाई ये अभी प्राइम में नहीं है अपने विनीशियस प्राइम में या अब भाई सेल विनीशियस जूनियर, भाई बात समझो, बात समझो, last twenty starts in the Champions League आपके सामने है, 11 गोल्स विद 11 गोल्स, 20 20 स्टार्ट में 11 गोल्स विद 11 असिस्ट, आप कह रहे हो उसको सेल कर दो। कल के मैच में, कल के मैच में रॉड्रिगो को man of the match award मिला, बेस्ट बेस्ट प्लेयर था अकॉर्डिंग टू जो भी अवार्ड मिला, जो भी भाई बेस्ट प्लेयर था कल के मैच में। जितना मुझे याद है कल के मैच में रॉड्रिगो ने एक गोल एक असिस्ट तो निकाले निकाला डेफिनेटली, बट 2 से 3 चांसेस क्रिएट किए थे पूरे मैच में, पूरे पूरे मैच में। विनीशियस जूनियर अकेले अपने दम पर, अकेले अपने दम पर सात सात चांसेस क्रिएट किए थे। आप कह रहे हो ऐसे प्लेयर को सेल विनीशियस जो अपने अभी अपने प्राइम में भी नहीं है, क्या हो रहा है भाई, क्या क्या कैसे बोल सकते हो? कल के जो बेस्ट प्लेयर था उसको उसको उसके 2 से 3 चांसेस उसने क्रिएट किए, और विनीशियस ने अकेले अपने दम पर वर्सेस ब्रागा चैंपियंस लीग में अपने होम पर 7 चांसेस क्रिएट, 7 चांसेस, ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज है। 2 से 3 बंदा अगर चांसेस क्रिएट कर रहा है वो बहुत तगड़ा काम कर रहा है, ये बंदा 7 चांसेस क्रिएट कर रहा है, आप ऐसे प्लेयर को बोल रहे हो सेल करो विनीशियस जूनियर को।
Vinicius Junior is the only player पूरे यूरोप में टॉप फाइव लीग में, पूरे यूरोप में टॉप फाइव लीग में with 15 plus goals and 15 plus assist, पूरे यूरोप में टॉप फाइव लीग में। SELL Vinicius जो अपने प्राइम में भी नहीं है। भाई देखो ये चीज समझने की बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा जो मैं आपके सामने हाईलाइट करना चाहता हूं, difference between Vinicius Junior and अपना एंड Bellingham, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? अभी तक आपने जितना भी इस सीजन देखा, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? इनकी एबिलिटी, विनिशियस बहुत एक नेक्स्ट लेवल है, Bellingham एक बहुत नेक्स्ट लेवल है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस क्या है? डिफरेंस है to stay in a game mentally. Difference सिर्फ इतना है। विनिशियस अगर ये चीज कर गया, ये चीज सीख गया Bellingham से, भाई विनिशियस खत्म कर देगा सामने वाले किसी भी टीम को अपने प्राइम में, अकेले अपने दम पर। इतना बड़ा क्रिएटर, इतना बड़ा प्लेयर है वो पूरे वर्ल्ड में, इतना बड़ा विंगर है वो। सिंपल एक डिफरेंस है भाई, to stay in a game को भी सुनने को मिलता है, वो उसको भी पिच पे सफर करना पड़ता है, उसको भी प्लेयर्स बुली करते हैं कहीं ना कहीं, दिखा है, बट वो उसका एक ही फोकस होता है, मुझे मैच जीतना है और घर चलो, मैच जीतना है और घर चलो एट एनी कॉस्ट। सिंपल, बस इतना डिफरेंस है। वो भी जब सेलिब्रेट करता है उसको भी रोका जाता है अवे मैचेस पे, भाई तू ऐसे सेलिब्रेट नहीं कर सकता पूरे क्राउड के सामने, हमारे हमारे फैंस के सामने। वो सेलिब्रेट करता है, वो सुनता है, वो निकालता है, वो बहरा बन जाता है, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैच जीतो घर चलो, घर चलो। SELL Vinicius तो आप I hope समझ गए होगे भाई, मेरा क्या इस पे टेक है, मेरा क्या पॉइंट है, आप लोग कमेंट सेक्शन करके जरूर बताना। SELL Rodrygo, भाई अगर 10-12 मैचेस, अगर कोई एक नया सिस्टम है अडाप्ट कर रहा है, वो वो रोल बंदा बोल चुका है मुझे सूट नहीं करता, जो भी जो भी SELL Rodrygo भाई आप ये चीज, आप उसका पोटेंशियल देखो, वो पोटेंशियल कोई नॉर्मल पोटेंशियल नहीं है, उस, वो एक मॉन्स्टर है, वो एक डीमन है, वो चीजें वो दिखा चुका है प्रीवियस सीजन्स में। उसका एक मॉन्स्टर, जिस दिन उसका वो मॉन्स्टर डीमन बाहर निकला, ये सारे जो थॉट्स आ रहे हैं ना, SELL Vinicius, SELL Rodrygo, ये आएंगे तक नहीं। Real Madrid की हिस्ट्री में Rodrygo fourth all time top scorer in history in Champions League, and ये performance, this Rodrygo performance is the exact play you want from him. He did everything with ease. This is the shit I want from him भाई। जोसेलू बेंच पे हो जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। जोसेलू फिनिश आपको इस लेवल का करके नहीं, रॉड्रिगो जब अपने लेवल, अपना मॉन्स्टर जब उसका बाहर आया ना भाई कल के मैच में भाई, he did everything, he did everything. सबसे मेन बात है, कंप्लीटली नेचुरल दिख रहा था, ऐसा लगना एक फोर्सफुली नहीं दिख रहा था, मुझे करना है, मुझे ड्रिबलिंग करना है, मुझसे नहीं हो रही है, फिर भी लगा रहा लगा रहा, मेरे को मेरे को लोग इजीली टैकल कर रहे सब, ऐसा नहीं दिखा। विद ईज सब कुछ आराम से, completely natural, completely nothing forced. वो मूवमेंट्स, वो पासिंग, वो ड्रिबलिंग, वो कॉन्फिडेंस, वो क्लोज कंट्रोल, वो एनर्जी, ऐसा लग रहा था भाई he was enjoying, he was having fun. This is this shit I want from Rodrygo. That's all for this video भाई। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। I will see you very soon. Thank you.